हम अपने जीवन की राह में अपना, अपने आप को ही भूल जाते हैं, लेकिन थोड़ा सा टाइम निकाल के खुद को भी हमें रख, देखना चाहिए, खुद के ऊपर भी थोड़ा सा ध्यान देना चाहिए। जीवन में तो सुख दुख आते ही रहते हैं, उससे नहीं घबराना चाहिए। तो फ्रेंड, एक अच्छी सुबह के साथ आपका स्वागत करती हूँ। कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ अच्छे होंगे आप भी। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो पूजा कर रही हूँ यहाँ पे और गीता का एक पाठ करूँगी। तारीख है आज सत्रह और दिन है आज संडे। तो बस छुट्टी के टाइम में आज हमने सोचा क्यों ना हम नाश्ते मेंपोहा बना लें। तो कढ़ाई में लिया है तेल, राई डाल दिया है, उसके बाद डालेंगे कटा हुआ प्याज। पोहे को हमने पहले ही भिगो के रख दिया है। अगर आपका कच्चा वाला पोहा है, मोट पतला वाला, तो उसे दो बार धो दीजिए। अगर मोटा वाला पोहा है तो उसको थोड़ी देर भिगो के रख दीजिए। तो यहाँ पे डाला एक छोटू मोटू सा टमाटर, उसके बाद डाल देंगे हम यहाँ पे नमक, थोड़ा सा ऐड करेंगे हल्दी पाउडर। सिंपल से मसाले से बनाएंगे क्योंकि आज संडे है तो बच्चों को भी खाने के लिए दे देंगे तो वो खा लेंगे। बस यहाँ पे ऐड कर दिए मसाले, हल्दी पाउडर, थोड़ा सा धनिया पाउडर, इतने ही मसाले ऐड करेंगे और नहीं करेंगे, ताकि जो हमारा पोहा है वो अच्छे से बन जाए। हमारा मसाला है अच्छे से पकाने के बाद पोहे को डाल देंगे यहाँ पे। तो देखिए पोहे भिगो को मैंने पहले पानी निकाल दिया था, पोहे को डाल दिया है अच्छे से। इनको यहाँ पे मिलाएंगे मसाले को सभी को। मूंगफली दुकान पर मिली नहीं थी तो हमने मंगाया तो था, लेकिन मूंगफली के बिना थोड़ा हल्का फीका फीका सा ही लगता है। लेकिन कुछ नहीं, जितना है जितने में खुश रखना चाहिए, हमें खुश रहना चाहिए। तो बस यहाँ पे हमारा गर्मा गर्म पोहा नाश्ते के लिए तैयार है। अब इसमें थोड़ा सा हम नींबू, यहाँ पे नींबू रखा हुआ था हमारे पास, नींबू डाल देंगे, थोड़ा सा गरम मसाला। तो बस हमारा यहाँ पे पोहा बन के तैयार है नाश्ते के लिए। उसके बाद हम बैठ गए थे और हमारी छोटी वाली बेटी भी जग गई थी। और संडे के दिन ना थोड़ा सा ज़्यादा सोती है छोटी वाली बेटी, हम उसे सोने भी देते हैं क्योंकि एक घंटे ज़्यादा सोएगी तो कुछ नहीं, क्योंकि डेली तो हम उसे साढ़े छः बजे जगा ही देते हैं स्कूल के लिए। तो बस यहाँ पे बच्चों को बैठ गए हैं, अभी यहाँ पे नाश्ता कर लेते हैं। तो आइए फ्रेंड, आप भी सुबह का नाश्ता कर लीजिए। तो बस यहाँ पे हम नाश्ता कर रहे हैं। उसके बाद घर में बहुत सारे आज काम करने वाले हैं हम, क्योंकि संडे का दिन है, कपड़े हमने कल ही धो के डाल दिए थे इसीलिए। तो बस यहाँ पे नाश्ता किया और जो भी हमारे खाने के बर्तन हुए थे वो हम यहाँ पे साफ़ कर लेते हैं। और आज हम सोच रहे हैं क्यों ना हम त्यौहार आने वाला है तो थोड़ा सा साफ़ सफाई कर दें अपने किचन की, थोड़ा सा चेंज भी कर सकते हैं। बस मेरी यही उम्मीद रहती है आप लोगों को वीडियो पसंद आ जाए। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करिएगा। जो लोग चैनल को नए न्यू देखते हैं वो चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा। तो यहाँ पे ये सोफ़ा फट गया था, ये बैठने से थोड़ा सा ये यहाँ पे तिरक गया, तो मैंने सोचा क्यों ना इसकी सिलाई कर दूँ हाथ से ही।
तो यहाँ पे मैंने सोफे पे सोफ़े को सिल दिया है। यहाँ पे दो काम तो मेरे ख़त्म हो चुके हैं, आप देख ही सकते हो। तो ये ना छोटे मोटे काम होते हैं, संडे के दिन बच्चे घर पे रहते हैं, बच्चों को स्कूल नहीं जाना होता है, तो ये सारे काम ख़त्म होकर मैं कर लेती हूँ। क्योंकि जब बच्चे स्कूल जाते हैं तो थोड़ा सारा ध्यान थोड़ा सा मेरे बच्चों पर रहता है कि उन्हें लंच बनाना है, उन्हें स्कूल भेजना है। और किचन का काम तो मैंने ख़त्म कर दिया था और मेरी बहन भी कुछ बता रही थी मुझे। यहाँ पे हम दोनों बहन काम करते रहते हैं, घर में जो भी काम होता है मिल बांट के ही करते हैं। इससे क्या होता है, काम भी जल्दी हो जाता है। तो बस यहाँ पे सोफ़े को सिल दिया है। अभी कमरे की हालत को देखती हूँ जाके, कमरे की हालत को भी ठीक करूँगी। तो देखिए कमर भी ऐसे डला हुआ है, बस कमर को झाड़ के अच्छे से तय बना के रख दूँगी और चादर को भी अच्छे से झाड़ दूँगी, क्योंकि कल शनिवार को मैंने सारे कपड़े धोए थे तो चादर को मैंने बदला हुआ था, तो इसलिए आज नहीं बदलूँगी। पहले कमर की यहाँ पे मैं घड़ी मार के एक तरफ रख देती हूँ। तकिए कवर भी मैंने कल भी चढ़ाए थे, इसलिए आज कुछ भी चेंज नहीं करने वाली हूँ। बस इसी बेडशीट को यहाँ पे झाड़ के अच्छे से बिछा दूँगी। अगर एक बार झाड़ के बिछा दो तो भी अच्छा लगता है सुबह के टाइम पे, और रात की जो भी नेगेटिविटी होती है वो झड़ जाती है सारी, नकारात्मक जो भी गंदगी होती है वो सारी झड़ जाती है। दिन में एक बार हमेशा ही सुबह के टाइम पर ही हमें अपना बिस्तर जो है झाड़ के अच्छे से साफ़ करके रखना चाहिए। तो बस मैंने यहाँ पे बिस्तर को साफ़ कर दिया है, तकिए भी लगा दिए हैं अपनी जगह पर ही। आगे के काम में चलते हैं, हम क्या-क्या करेंगे अभी आपको दिखाते हैं। वैसे हम किचन के सारे डिब्बे निकालने लगे तो लाइट चले गई थी, उसके आगे का वीडियो हम नहीं बना पाए थे। बुरुश का जूना लगा के अच्छे से हमने स्लिप को साफ़ किया था। फिर हमने यहाँ पे एक भीगा कपड़ा लिया, उससे हम सारे स्लिप को साफ़ कर देंगे। और जो टहल हैं ये भी हमने यहाँ पे लोई वाला जूना होता है ना, उस पर हमने साबुन लगाया, फिर अच्छे से इनको रगड़ा, क्योंकि जो तेल के छींटे हैं वो उसी से साफ़ होते हैं। तो बस यहाँ पे थोड़े बहुत रह गए तो हम इस कपड़े से साफ़ कर देंगे। तो देखिए मैंने इस तरीके से अपने किचन की क्लीनिंग की है। आज बिल्कुल अच्छे तरीके से कर रही हूँ डीप क्लीनिंग, ताकि मुझे रोज़ रोज़ ना करना पड़े ये सारी चीज़ें। और बस नीचे का स्लिप रह जाती है वो मैं डेली ही कर देती हूँ। तो इस वजह से ये साइड वाले रहती है ना टहल, ये नहीं कर पाती हूँ। तो आज मैंने सारी किचन खला के साफ़ किया है। पूरा वीडियो इसलिए नहीं दिखा पाई क्योंकि लाइट चलेगी यहाँ पे, कम से कम डेढ़ घंटे में लाइट आ रही थी। ऊपर से मैंने जाले मारे तो सारी गैसों पर मिट्टी हो गई है और ये हमारी गैस पर भी मिट्टी हो गई है। तो बस मिट्टी है गैस पे से सारी झाड़ दूँगी। और गैस को भी मैंने जूने से अच्छे से जूना मार दिया था ताकि वो साफ़ हो जाए। फिर मैंने यहाँ पे कपड़ा लिया गीला और उससे मैं साफ़ कर रही हूँ। तो बस इस तरीके से मैंने अपने किचन के सारे पानी, जो पानी वाला काम था वो ऐसे ख़त्म किया। फिर एक अच्छे से साफ़ कपड़ा लेके सूखा, उससे फिर मैंने अच्छे से स्लिप को साफ़ किया। अभी तक लाइट नहीं आई है, आपको दिख रहा होगा थोड़ा सा अंधेरा हो रहा है। मैंने कैमरे की बैक कैमरे की लाइट जलाकर वीडियो बनाया हुआ था। ये है आटे की पॉलिथीन, मैं सोच रही हूँ क्यों ना इसको यहाँ पे बिछा दूँ।
कुछ नहीं है, वैसे तो ये अच्छे लगते हैं, लेकिन इनकी जो डिज़ाइन मैंने काटी हुई थी नीचे से वो थोड़ी सी मुड़ गई थी, तो मुझे ठीक नहीं लग रही थी। मैं कोशिश कर रही थी लगा के देख कर देखती हूँ अभी ठीक लगती या नहीं है, तो दूसरी पन्नी में बिछा के देखती हूँ। लेकिन इससे, इस पन्नी से बेटर है कि जो कागज़ आते हैं ना रंगीन वाले, वो अच्छे रहते हैं। एक ही तो स्लिप है वैसे हमारे किचन में, तो इसी को मैं सजाने की कोशिश कर रही थी, लेकिन ये जो हदर हदर थोड़ी सी भाग रही थी, तो मैंने सोचा कि ये नहीं कि मुझे अच्छा लग रहा है, फिर मैंने इसको हटा दिया था। फिर मैंने सिंपल तरीके से ही काट के लगाया हुआ था। थोड़ा सा मुझे टाइम लगा इन डिज़ाइनों में काटने में, फिर मैंने इसको हटा दिया था। मैंने कहा ये अच्छे नहीं लग रहे हैं, ये थोड़ा सा मुड़ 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 गई थी, पता नहीं क्यों। जो कागज़ आते हैं ना वो अच्छे से चिपक जाते हैं। मैं हमेशा ही कागज़ लगाती हूँ और थे नहीं घर पे और मैंने मंगाया नहीं था सुबह। और मैं किचन की फिर साफ़ सफाई करने लगी, तो मैंने सोचा क्यों ना फिर मैं यही लगा देती हूँ। फिर इनसे भी कोई बात नहीं बनी, उनको मैंने हटा दिया और सिंपल सी पन्नी काट के बस लगा ली। और डिब्बे डिब्बे मैंने दो दिन पहले ही साफ़ किए थे अंदर से, थोड़ा सा बाहर से बस मैंने इन पे मार दिया है कपड़ा गीला करके, तो साफ़ हो गए हैं। तो बस सारे डिब्बे मैं लगा देती हूँ, बड़े बड़े आगे कर देती हूँ, छोटे छोटे पीछे कर देती हूँ। जो डेली की यूजफुल होते हैं ना उन्हें मैं आगे रखती हूँ। जो दाल वाले होती हैं वो बनानी पड़ती हैं दो से तीन दिन बाद, तो उन्हें थोड़ा सा अंदर रख देती हूँ। आप देख सकते हो अभी तक लाइट नहीं आई हुई है, अंधेरा ही हो रहा है। जब मैं कुछ करने बैठती हूँ ना तो लाइट नहीं आती है, लाइट भी धोखा देती है। इसी वजह से मेरा थोड़ा सा वीडियो भी थोड़ा सा लेट हो गया, क्योंकि संडे का डेली डेली ही मैं ब्लॉग बनाती हूँ। और देखिए अचानक से लाइट आ गई, कितना रोशनी हो गई। तो बस यहाँ पे डिब्बी डिब्बों को मैंने लगा दिया है। और अकेले की किचन होती है वो एडजस्ट करना अच्छा रहता है। और हम दो बहनें रहती हैं, उसका दिमाग पता नहीं क्या बोलता है, मेरा क्या बोलता है। और जैसे मेरा बोला वो वैसे मैंने अपना कर लिया है, उसी तरीके से मैंने यहाँ पे अपने किचन को सजा लिया है, वैसा मेरा मन किया था। तो बस यहाँ पे अच्छे से ऊपर की स्लिप को लगा के अच्छे से लगा दिए हैं सारे डिब्बे। यहाँ पे जो नीचे वाला स्लिप है उसको भी साफ़ कर देती हूँ। तो ये तो हो गया यहाँ पे काम ख़त्म। अभी थोड़े से कांच के जो कप हैं उन्हें भी रख देती हूँ। वो मैंने पहले नीचे निकाल के रख लिए थे। कांच के बर्तन हैं फटाफट से टूट जाते हैं, एक गिलम तो मुझसे टूट गई। अक्सर ऐसा होता है जब मैं कुछ काम करने लगती हूँ तो बच्चे भी साथ में रहते हैं, तो इसी वजह से एक कांच का बहुत प्यारा डिब्बा था छोटा सा, मैं सोच रही क्यों ना उसमें शहद रख लेती, वरना मुझे वो मेरे हाथ से आज छूट गया, वो टूट गया। तो ये ना जो खाने खाने से हैं, अभी इसमें रैक नहीं लगे हुए हैं तो ये अच्छा नहीं लगता है। और सिंक के पास जो पाइप होता है वो भी अच्छा नहीं लगता है लटका हुआ। फिर मैंने सोचा क्यों ना ये साड़ी का कपड़ा लेके इस तरीके से यहाँ पे लगा देती हूँ तो अच्छा लगेगा।
तो बस यहाँ पे मैं कोशिश कर रही थी अच्छा बनाने की अपनी स्लिप को। बस यहाँ पे मैंने चोबा गाड़े हुए थे इस तरीके से। एक तरफ से तो साफ अच्छा ही लगेगा, एक तरफ से ये दब जाएंगी दो अलमारी। तो देखिए मैंने इसको लगाया हुआ है और अच्छी लग रही थी काफ़ी। एक चोबा मैं यहाँ पे लगा देती हूँ बीच में ताकि ये झूलसी है वो निकले ना। जब मेरा खाली दिमाग होता ना तब ऐसे ही चलता है घर में बस। तो ये यहाँ पे मैंने लगा दिया ठीक तरीके से। मैं आपको दिखाती हूँ किस तरीके से लगा, लगा है, ये दिख रहा है और देखिए काफ़ी अच्छा लग रहा था। आप भी कमेंट करके बताइएगा ठीक लगाया या नहीं। अब जैसी हमारी किचन है वैसे भी तो मैंने ठीक किया है। आधे बर्तन हमारे नीचे रखे रहते हैं, सिलेंडर दो दो हैं, तो इसका भी मैं एक जुगाड़ करती हूँ। जो आधी साड़ी बची हुई है ना उसको ऐसे इकट्ठा करके फोल्ड कर लूँगी एक हाथ में सभी पूरी साड़ी को। तो इस तरीके से मैंने पूरी साड़ी को फोल्ड किया है। अब यहाँ पे एक पॉलीथीन बांध लूँगी। अब ये जुगाड़ बना रही हूँ मैं, जो सिलेंडर किचन में दिखाई देती ना दो दो, ताकि एक सिलेंडर ही दिखाई दे, दो ना दिखाई दे। तो देखिए मैंने इसमें यहाँ पे पॉलीथीन बांध ली है और हमने सिलेंडर पे इस तरीके से मैं ढक देती हूँ ताकि ये ठीक लगे, ज़्यादा ना लगे कि घर में पता नहीं क्या क्या सिलेंडर हैं। तो बस यहाँ पे इसको ढक दिया है और ज़्यादा गंदा भी नहीं होगा। तो बस ये लगा दिया और ये भी कर दिया है मैंने, इस तरीके से कर दिया है अपना एडजस्ट किचन। तो देखिए साफ़ सुथरा लग हो गया तो कितना अच्छा लग रहा है। झाड़ू लगाने के लिए रह गया है, झाड़ू भी कर देती हूँ। और किचन के जो भी कपड़े हैं उन्हें भी साफ़ कर लूँगी अच्छे तरीके से। झाड़ू पोछा हमारा पहले ही सुबह हो गया था, लेकिन किचन का सफाई करने में मैं बाद में बैठी, तो इसीलिए फिर मुझे दोबारा से ही फिर झाड़ू लगानी पड़ी। सारा कूड़ा है जो मैं किचन में यहाँ पे भर लेती हूँ, बाहर नहीं लेके जाऊँगी क्योंकि सारा साफ़ पड़ा हुआ है बाहर तक। और जो किचन के कपड़े हैं एक एक मैं बॉयल में यहाँ पे इकट्ठा करके गर्म पानी में डाल देती हूँ सरफ लगा के, ताकि ये किचन के कपड़े भी साफ़ हो जाएं। दो तीन बर्तन थे उन्हें भी यहाँ पे साफ़ कर लेती हूँ। अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगो तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिएगा फ्रेंड। आप लोग प्लीज़ सपोर्ट कीजिए, मैं बहुत मेहनत से वीडियो बना रही हूँ। पूरा वॉच करके देखिएगा, वीडियो यहीं एंड कर।